हमने एसोपी भी बनाई है और एसोपी को सभी जिलों को और सभी अनसंदान करताओं को सुचित कर दिया है उसके भी हम लोग लगातार कारवाई कर रहा है उसके काफी सारे बिंद में आपके सामने रखना चाहिए हुए गटना इत्कल का अविलम निरिच्छन करना है हैं उनको भी दिखा करके उनसे भी लीगल वेटिंग कराना है कि कानून की दिश्टिक मौन के हमारा आरुपत्र ठीक तरह के से दर्ज हो रहा है कि नहीं मौवजा के लिए जो प्रस्ताव है आपको पता है कि इस अधरियम के अंतर का जो पीडित पक्स है उनको मौवजा द सब्सक्राइब के साथ कुछ मौवजा जो है वह अरुपत समय दिया जाता है इस तरह से वह मौवजा का भी मौनिटरिंग जिला इस तरह पर की जाया है था हम रहों ने सोपी में लिखा है गंभीर जो हमारे कान्द है इसमें उनका तोड़िक विचारन कराना है इस उनके आश्रत और जो उनके विटनेस हैं उनको भी प्रोटेक्शन देना है जहां तक जरौत पड़े उनको जिस तरह के परटेक्शन की जरौत पड़े उनको परटेक्शन देना है ताकि नियाले में वावाही पाए गया था कि एफसल से जांच प्रतिवेदन कुछ अपरा हुआ तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि किस प्रकार से लगातार इन तीन मेनों में हमारी प्रोग्रेस हुई है जन्वरी महिने में दोजार केस के जन्वरी महिने में इस नियम के अंतरगत 550 कांट दर्ज हुए लेकिन हमें डिस्पोजल किये 829 जितने केस हमाई पास में दर केस रेजिस्टर हुए उसकी तुलना में हमने 915 कांटों का डिस्पोजल किया 146 परसेंग ज्यादा केस हमें डिस्पोजल किया मार्च में 664 केस दर्ज हुए उसकी तुलना में 846 कांटों का हमें निश्पादन किया 127 परसेंग ज्यादा कांटों का हमें डिस्पोजल किया इस प्रकार से देखेंगे तो इस साल के तीन मेहनों में कुल 1762 कांड दर्ज हुए जिसमें 2590 कांडों का हमें निश्पादन किया करीब 140 परसंट या लगबग हम कहा सकते हैं कि 1500 परसंट अधिक कांडों का हमें डिस्पोजन दिया इस सुरच्छा देने के लिए बिहार गवा सुरच्छा योजना 2018 के तहत गवाहों के सुरच्छा है तो एक फंड बनाया गया है और बिहार गवा सुरच्छा कोष्ट निमावली 2022 भी मूटिफाइड है इन सब चीजों के बारे में डिटेल में अली प्रेस कॉंपनिस में बता इदर हाल के दिनों में हम लोगों एक विशेश अभियान चलाया है जिसमें की पुलिस की अविरच्छा से फरार यानि कि जो पुलिस की कस्टडी से अभी भाग जाते हैं ऐसे अभियुक्तों को फिर से ग्रफ़तार करने यह महाभियान चल रहा है हमारा और इसमें हम लोग लगातार करोई की और स्टीएफ को भी लगाया है जिला पुलिस की विशेश टी में वह भी क्रवाई करती है मुest रूप से स्टीएफ की विविबन पुट्मिया रिभनी जगों में काम कर रही है और उसमें हम लोग लगातार कर रहे हैं जैसे की हमारे पास में आक्रे हैं च्छे फर्वरी से ले करके बीस मई तर हम लोगों ने सोला ऐसे अविक्तों को गरप्तार किया जो पुलिस की कस्टडी से भाग दाए इसमें बहुत सारे अपराद करनी है इसमें सबसे जो अभी हाल का अविक्त है वो है बीस मई को जो बिहार, स्टीफ और दरभंगा पुलिस की से शापा मारी में पुलिस की अविरच्छा से फरार अविक्त जोता मेरे आलम उस पिटा में देखे एनाईये को अभी ट्रांसफर करने का कोई कारण हमारे पास में उपलब नहीं है जहां तक मेरी सूचना है वहां के अधिकारियों से जो बात हुई है उनकी लिस्ट में यह अपरादी शामिल नहीं है यह उनका किसी कांड में पुश्टाश के लिए उनको ले जाया गया था और उसके बाद में वो किसी गेस्ट हाउस में जहां भी रखा गया था वहां से वो गायब हो गया था उसके बाद उन्हों ने एक उसका कांड जाज करा लिया था चुक्कि वो कस्टडी में उसको ले के गया थे चाहपा मरी करने तो उस आधार पे कांड दर्ज हुआ और यह पूलिस की अभी रच्छा से जो फरार हैं जिसमें हमने आप से बताया कि स्टीएफ अभी लगातार कारवाई कर रही है जिसमें 16 अभ्यक्तों को हमने गरतार किया उसी लिफ्ट में से हम लोगों ने गरतार किया तो अभी हम इसको मुझफर पूर जिला पुलिस को हम सौंपेंगे चुकि यह दर्वंगा से गरतार हुआ है मुझफर पूर में कांड दर्ज हुआता है अभी तक कि जो जानकारी है नाइए के पजादिकारियों ने बोला है कि यह हमारे किसी भी कांड में न तो वॉंटिड है और नहीं वहां किसी भी करेक्येसे लिस्टेड है फिर भी हम अव्चारिक रूप से लिक्ट रूप से उनसे यह सूचना प्राप्त कर लेंगे और उसके बाद में हम ।ोन को सूचित करेंगे कि अभी ऐसी कोई मेरे पास में सूचना नहीं है खराब माप्यों में जो तीन महाकपूर उपलब्धी थी वह हम आपको भी दे देते हैं तीन बड़ी कारवाई हुई हैं अभी हाल के दिनों में जो हमने उसको रखा था हमने सोचा था और प्रस और सूचना आए जाएंजी त आपको दे देंगे तीन अच्छी उखलब दी हैं हमाँ पास में आपको भी आउगत करा देंगे प्रेस नोट में देदेंगे तो कुल प्रारा देंगे क्या कि वो मेरे पास में आकरान नहीं है लेकिन एट स्टी अफ की टीम को अलग-अलग अरिया वाइज बाट करके कि गरतारी करने की दिशा में हमनों का प्रियास हो रहा है आपने देखा 10 वर से फिरार 15 वर से फिरार 24 से फिरार ऐसे अपराद कर्मी जो पुलिस की फाईलों में फिरार रह जाते हैं और उसके बाद में फिर लगातार कोई अफर्ट नहीं होता एक बार कुर्की जपती हो जाने के बाद में फिर लगातार अफर्ट नहीं होता है एस ड्राइव जब होती है तब बहुत सारे अपराद कर्मियों की जिनकी कुर्की जपती हो गई है जो सालों से ग्रफदार नहीं हुए हैं उनके लिए अवियान चड़ता है लेकिन ये फोकस अवियान है और बिल्क किस सर्वे रिपोर्ट की बाद करते हैं किस ने की है किस आधार पर की है कितने जिलों में किया है कहां से आकड़ा उखलत करा है मुझे वो जानकारी है ने मैं आपसे कहूंगा कि सर्वे रिपोर्ट मेरे सामने लाए हम लोग रिव्यू करेंगे और रिव्यू करने के बाद में उस पर जो भी हुचित कारवाई है वो हम लोग निशी तरूप से करेंगे नोबर्पूर के सरास्वे ने नहीं कि से फरार हुचा नहीं किस मावले मरे संबार अगये थी पूछनाच करने के लिए यह एफ आई यार में वांटेड नहीं था इन आई-ए को ऐसा शक हुआ कि इसको कुछ जानकारी होगी तो उसके बाद में इसको वहां के साउस में रखा गया था कुछ और इंपुट इकटा करके कुछ और लोगों के बारे में उस बीच में वहा बात लेकर के आये थे तो उस तरीके से इन्होंने एक फाई-आडर दर्ज की है डिटेल जैसा मैंने आपको बताया हम एनाई-ए को लिखित रूप में सूचित कर रहे हैं और अभी मिझे लगता है दो तीन घंटे में लिखित रूप से मैंने बिहार के एटीयस के एस्पी क को कहा है यहां के एटीयस के एस्पी ने वहाँ एनाई-ए को पत्र लिखा है और वो कह रहे हैं कि आदे घंटे में विश्टरित सूचना आप लिखित रहे हैं उनसे सूचना प्राप्ट कर लेंगे कि उनकी किसी केस में वांटेड है कि नहीं है अनौपचार एक रूप से म आईए कि केस में वांटेड ही नहीं यह वास्तों में कुछ अन्य अव्युक्तियों की गरफतारी के लिए उनकी पहचान करने के लिए ले जाए गया आशिरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशियां भी बनाते हैं आशिरवाद रो आईए